ये बौखनाग देवता का गुस्सा है। उत्तराखंड में टनल हादसे पर क्यों ऐसा कहा जा रहा है? क्या भगवान के गुस्से की वजह से टनल में फंसे हैं 100 घंटे से 40 लोग? उत्तराखंड के उत्तरकाशी में दिवाली से पहले हुए टनल हादसे में 40 मजदूरों की साँसें अटकी हैं। पिछले पांच दिनों से 40 मजदूर सुरंग में मलबे में फंसे हुए हैं। दिन रात चल रहे बचाव अभियान की अब तक सभी कोशिशें नाकाम साबित हुई हैं। अब देश भर में तमाम बड़े एक्सपर्ट से लेकर विदेशी टीमों और आधुनिक मशीनों का सहारा लिया जा रहा है। सुरंग में लगातार ताजा मलबा गिरने की वजह से मजदूरों को निकलने में इतनी मुश्किलें हो रही हैं कि वो बेचारे अभी तक 100 घंटे से एक टनल के अंदर फंसे हैं। हादसे की वजह क्या है, क्या चूक हो गई है, ये तो जांच के बाद ही पता चलेगा। फिलहाल टनल में दुर्घटना के बाद से आसपास के गांव के लोग इससे स्थानीय देवता का गुस्सा बता रहे हैं। सही सुना आपने, लोगों का कहना है कि ये देवताओं का गुस्सा है कि वो 100 घंटे से 40 लोग बाहर नहीं आ पाए। उनका कहना है कि टनल के पास मंदिर को तोड़े जाने की वजह से बौखनाग देवता नाराज हो गए हैं, जिन्हें इस इलाके का रक्षक माना जाता है। आपको बता दें, उत्तराखंड का उत्तरकाशी एक जिला है जहां पर बौखनाग देवता का बहुत बड़ा मंदिर है और इस टनल को बनाने से पहले उस मंदिर को तोड़ा गया, जिसकी वजह से लोगों का मानना है कि ये देवताओं का गुस्सा है, इसलिए ये सब हो रहा है। इस इलाके का रक्षक इन सभी देवताओं को माना जाता है जिनकी पूजा इस मंदिर में होती है। रिपोर्ट के मुताबिक आपको बता दें, सिलकियारा गांव के निवासी 40 वर्षीय रमोला ने कहा कि प्रोजेक्ट शुरू होने से पहले टनल के मुंह के पास एक छोटा मंदिर बनाया गया था। स्थानीय मान्यताओं को सम्मान देते हुए अधिकारी और मजदूर पूजा करने के बाद ही अंदर दाखिल होते थे। कुछ दिन पहले नए प्रबंधन ने मंदिर को वहां से हटा दिया, जिसकी वजह से बड़ी घटना हुई है। ऐसे ही बहुत से और भी लोग इस इलाके के हैं जिनका मानना है कि यह दुर्घटना उस मंदिर के टूटने की वजह से हुई। आपको बता दें, एक रिपोर्ट्स के अनुसार अन्य ग्रामीण राकेश ने कहा, हमने कंस्ट्रक्शन कंपनी से कहा था कि मंदिर को ना तोड़ा जाए, ऐसा करने से पहले आसपास दूसरा और मंदिर बना दिया जाए, लेकिन उन्होंने हमारी चेतावनी को सिरे से खारिज कर दिया, ये मानते हुए कि ये हमारा अंधविश्वास है। पहले भी टनल में एक हिस्सा गिरा था, लेकिन तब एक मजदूर नहीं फंसा था, किसी तरह का कोई नुकसान नहीं हुआ था। बचाव अभियान में 150 से अधिक कर्मचारी और अधिकारी दिन रात जुटे हुए हैं। वायुसेना के विमान से आधुनिक मशीनें भी मंगवाई गई। उधर इन ग्रामीणों का कहना है कि जब तक स्थानीय देवता को शांत नहीं किया जाता, कोशिशें कामयाब नहीं होने वाली है। बौखनाग देवता के पुजारी गणेश प्रसाद ने कहा, उत्तराखंड देवताओं की भूमि है। किसी भी पुल, सड़क या सुरंग को बनाने से पहले स्थानीय देवताओं के लिए छोटा सा मंदिर बनाने की परंपरा शुरू से चली आ रही है। इनका आशीर्वाद लेकर ही काम पूरा किया जाता है। उनका भी मानना है कि कंस्ट्रक्शन कंपनी ने मंदिर को तोड़कर गलती की और इसी वजह से ये हादसा हुआ। आपको हादसे के बारे में बता देते हैं। लगभग पाँच दिन पहले एक बड़ा प्रोजेक्ट बन रहा है, जिस प्रोजेक्ट के अंदर एक बड़ी सुरंग बनाई जा रही है, जिसका काम होगा कि किसी भी वेदर के अंदर हम चार धाम यात्रा कर सकें। इस कंस्ट्रक्शन को पहले ही सितंबर में पूरा हो जाना चाहिए था, लेकिन इसका काम डिले हुआ और अब ये कंस्ट्रक्शन मार्च तक पूरी हो पाएगी। लेकिन इसी बीच एक दिन इस कंस्ट्रक्शन साइट पर मलबा नीचे गिरता है और कम से कम 40 मजदूर इस सुरंग के नीचे पहुंच जाते हैं, जिनसे बात तो हो पा रही है, वॉकी टॉकी के जरिए उन्हें खाना भी पहुंचाया जा रहा है। लेकिन सवाल ये है कि पाँच दिन सौ घंटे से ज्यादा हो चुके हैं, ये लोग कब तक बाहर आ पाएंगे, कब तक इनकी सांसें टनल के अंदर फंसी रहेंगी और कब तक ये दरख्वास्त करी जाएगी कि हाँ इन लोगों को निकाल लिया जाएगा। आपको बता दें, इसी बीच अब ग्रामीणों का कहना है कि यहाँ पर छोटा सा मंदिर था जिसे तोड़ दिया गया। पहले यहाँ पर इस मंदिर में पूजा करके ही कंस्ट्रक्शन का काम किया जाता था, लेकिन इस मंदिर को बाद में तोड़ा गया और ना ही कोई दूसरा मंदिर बनवाया गया, जिसकी वजह से देवता नाराज हो गए हैं और इतना बड़ा हादसा हुआ। आप जाते जाते हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपके हिसाब से आपको क्या लगता है, क्या बौखनाग देवता का गुस्सा है कि अभी तक सौ घंटे हो गए हैं कि वो 40 मजदूर बाहर नहीं आ पाए, या इसकी वजह कुछ और हो सकती है? अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए NewsBook.